बातें कुछ खास बोर्ड स्टूडेंट्स के साथ। Hello everyone, welcome to my channel and आज हम बात करेंगे इसी सीरीज़ के पार्ट थर्ड की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इससे पहले वाला जो पार्ट था उसमें हमने जाना था कुछ मेन पॉइंट्स को जो कि board exam में काफ़ी हेल्पफुल हैं, कैसे पढ़ना, क्या-क्या पढ़ना है, कब और कहाँ पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। आज की वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक मोटिवेशनल कोट से, don't stress, do your best and forget the rest. चलिए तो आज की वीडियो में हम जानेंगे बच्चों how to write in board exams. तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपको। वीडियो को आप पॉज करके आप इसकी स्पीड को इंक्रीज़ कर सकते हैं और पॉइंट्स को मिस ना करें। सो, ये कह लीजिए कि how to write answers in board exams in an appropriate and organised manner. So basically इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पेपर प्रेजेंटेशन स्किल्स कैसे करना है पेपर को। First of all you should know the revise syllabus. आपको सबसे पहले आपका जो रिवाइज सिलेबस है, जो चेंजेस आए हैं हमारे सिलेबस में, जो डिलीशन हुई हैं, उनको आपने अच्छे से देख लेना है, नोट कर लेना है। पैटर्न भी चेंज हुआ है पेपर का इस बार, तो उसे भी आप अच्छे से जान लें। और फिर रीड द जनरल इंस्ट्रक्शंस। आपको जो सैम्पल पेपर्स प्रोवाइड हुए हैं उसमें भी आपको जनरल इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं, तो इन इंस्ट्रक्शंस को आप पहले से ही पढ़ लें और ध्यान रखें इनका। इसमें आपको दिया गया है कि आपका जो पेपर है वो थ्री आवर्स का है, मैक्सिमम मार्क्स उसके एटी हैं और जनरल इंस्ट्रक्शंस में आपको दिया गया है कि आपके पेपर के फोर सेक्शंस होंगे, थर्टी सिक्स क्वेश्चंस होंगे, one two twenty M C Q और assumption reason based type question होंगे। ये आपका जो न्यू एडिड है। इसके बाद twenty one to twenty six two marks होंगे, ट्वेंटी सेवन से थर्टी थ्री थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, जिनका आंसर आपको फिफ्टी टू एटी वर्ड्स में करना है। थर्टी फोर से थर्टी सिक्स ये फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, जिनके आंसर्स को आप eighty to one twenty words में लिखेंगे। ओवरऑल चॉइस कोई भी नहीं है, लेकिन इंटरनल चॉइसेस हैं, जहाँ पर भी आपको और करके दिया होगा उन क्वेश्चंस में आप देख सकते हो चॉइसेस होंगी। Wherever necessary neat and properly label diagrams आपको ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहली बात, अब हमें पता चल गया है हमारे पैटर्न का, तो इसके बाद हमें चाहिए कि हम अपने एग्ज़ाम में टाइम मैनेज करके रखें, कितने क्वेश्चंस हैं और किस क्वेश्चन को कितना टाइम देना है, वो सब हम डिसाइड कर लें। ठीक है। Good and legible handwriting, अगर आपकी हैंडराइटिंग थोड़ी सी आप ख़राब लिखते हैं तो उसको सुधारने की कोशिश कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, लेजिबल हैंडराइटिंग होनी चाहिए। उसके बाद नीट एंड क्लीन प्रेजेंटेशन ज़रूर होना चाहिए। पेपर नीट एंड क्लीन नहीं होना चाहिए, लेकिन आपको जो प्रेजेंटेशन है वो ज़रूर नीट एंड क्लीन होना चाहिए। ओवर राइटिंग जगह जगह पर ना करें। उसके बाद है write your answers in in appropriate and organised manner. आप अच्छे से लिखें अपने आंसर्स को। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि आपको ब्लू पेन्स को यूज़ करना है। How to write your answers and pencils.
For highlighting and underline the headings, यानी कि ब्लू पेन का ही आप यूज़ करेंगे आंसर्स लिखने के लिए और पेंसिल्स को यूज़ करेंगे हेडिंग्स को अंडरलाइन करने के लिए या फिर हाईलाइट करने के लिए। इसके बाद draw a line after each answer. जब आपका एक आंसर कंप्लीट हो जाता है या कोई सेक्शन जो आप लिख रहे हैं वो कंप्लीट हो जाता है तो आप इस तरीके से लाइंस को ड्रॉ करें हर एक क्वेश्चन, हर एक आंसर के बाद। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। Draw lines on the margins to define your writing area. अपने राइटिंग एरिया को आप इतने डिफाइन कर सकते हैं आप स्टार्टिंग में, तो उसके लिए आप साइड्स में लाइन डाल सकते हैं ताकि आप यहाँ पर क्वेश्चन नंबर की मार्किंग दे सकें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू लिखेंगे। अगर आप क्वेश्चन नंबर टू कर रहे हैं, ऊपर सबसे पहले आप सेक्शन लिखेंगे अपनी कॉपी में, सेक्शन ए अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, फिर क्वेश्चन नंबर वन और नीचे लिखेंगे आंसर और फिर अपना आंसर स्टार्ट कर देंगे। तो ये सारी जो मार्जिन लाइंस हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आप लिख सकते हैं। दूसरी तरफ भी आप मार्जिन लाइंस डाल सकते हैं ताकि आपका जो राइटिंग एरिया है वो अच्छे से शो हो जाए, क्योंकि यहाँ पर फोल्ड करते हैं हम कॉपी को तो वो चीज़ लिखने के लिए यूज़ नहीं हो पाता है वो एरिया। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे। जब हमारे एम सी क्यूज़ क्वेश्चन होते हैं उसमें बच्चे एक गलती करते हैं, वहाँ पर या तो वो आंसर को ऐसे लिख देते हैं बी करके, लेकिन जो ऑप्शन है उसको नहीं लिखते, या फिर जो फिल इन द ब्लैंक्स हैं तो फिल फिलअप में जो सा वर्ड आना है उसे लिख देते हैं, तो ये थोड़ा कम प्रेजेंटेबल लगता है, मार्क्स भी कर सकते हैं कई बार। तो आप अच्छे से अपने आंसर को लिखें, आपको आता है तो आप उसको प्रॉपरली मेंशन कीजिए। आप एक सेंटेंस लिख सकते हैं। टू, थ्री और फाइव मार्क्स के जो क्वेश्चंस होते हैं उनके अंदर आप मेन वर्ड्स को हाईलाइट करिए, पेंसिल से अंडरलाइन कर दीजिए। और जो सेंटेंसेस हैं जो आपके क्वेश्चन में, यानी कि लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस हैं, उसमें जो मेन सेंटेंसेस हैं उनको आप हाईलाइट कर दीजिए। इसके अलावा आपके जो थ्योरी बेस्ड आंसर्स होते हैं उनको आप पॉइंटर्स बना के लिखिए, पॉइंट्स बनाकर लिखिए, उससे आपका जो पेज है वो भी सुंदर लगता है, आपकी प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी दिखती है। ठीक है, तो इसके लिए पॉइंटर्स के लिए आप टिक के निशान, कई बच्चे ऑस्ट्रिक लगाते हैं, एरोज़ लगा सकते हैं, ठीक है, डॉट्स लगा सकते हैं। फिर आते हैं डिफरेंस बेस्ड क्वेश्चन। जब भी डिफरेंस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं तो उनको आपने टेबुलर फॉर्म में लिखना है, वो प्रॉपरली अलाइंड होने चाहिए। एग्जाम्पल्स आप डाल सकते हैं उसके अंदर। टू मार्क्स के क्वेश्चन है तो आपको वहाँ पे दो से तीन पॉइंट ज़रूर लिखने हैं। अगर तीन मार्क क्वेश्चन है तो तीन से चार पॉइंट्स आप ज़रूर लिखें। For example acid and bases में जब हमें डिफरेंस बताना है तो आप देख रहे हैं कि acids are sour to taste and bases are bitter to taste. So here the differences are aligned properly. First के सामने आप फर्स्ट लिख रहे हैं, वर्टिकली आप इसमें कॉलम्स डाल रहे हैं, तो आप इस तरीके से प्रेजेंट करेंगे डिफरेंसेस को। तीन मार्क का क्वेश्चन है तो एटलीस्ट तीन मार्क्स के तीन पॉइंट्स जो हैं आपको लिखने हैं।
अब इसमें आप एग्जाम्पल्स भी लिख सकते हैं। तो ये जो आप पॉइंट्स लिखेंगे वो दोनों ही सही होने चाहिए, मैच होने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे तो डायग्राम्स के बारे में बात कर लेते हैं। डायग्राम्स के लिए हमेशा आपने पेंसिल्स यूज़ करनी है, स्केल्स यूज़ करिए, रे डायग्राम्स होते हैं। प्रॉपर लेबलिंग कीजिए, लेबलिंग करना बहुत ज़रूरी है। Heading of the diagram should be written on the top of the diagram. आप हमेशा जब डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो उसकी हेडिंग को आप ऊपर टॉप में लिखिए, ना कि नीचे। प्रेजेंटेबल होना चाहिए आपका डायग्राम। और जो रेशियो होती है, ऐसा नहीं कि कोई पार्ट आप डायग्राम का काफ़ी बड़ा बना रहे हैं, कोई छोटा बना रहे हैं, रेशियो ही नहीं बन पा रहा है डायग्राम का, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अब आपको पॉइंटर्स और एरोज़ की वहाँ पर इंपॉर्टेंस पता होनी चाहिए। अगर आप पॉइंटर्स को अच्छे से शो नहीं कर पा रहे हैं तो आप डायग्राम का लेबलिंग कैसे करेंगे। और लेबलिंग करने के लिए हमें जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर, तो आप पहले ऊपर हेडिंग डालेंगे, ह्यूमन हार्ट है। अब यहाँ पर जब लेबलिंग की गई है तो एरोज़ की यहाँ इंपॉर्टेंस देखिए, एरोज़ को प्रॉपरली मेंशन किया गया है लेकिन नेम्स को सीधा लिखा गया है, ठीक है। इस तरीके से हम लेबल कर सकते हैं। इसके अलावा जो रे डायग्राम्स हैं या मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं उनको शो करने के लिए आप अच्छे से एरोज़ का इस्तेमाल कीजिए, स्केल का इस्तेमाल कीजिए। और इसी तरीके से इलेक्ट्रिसिटी से जो डायग्राम्स हैं उनके लिए भी एरोज़ का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। फिर बात करेंगे न्यूमेरिकल्स की, तो वहाँ पे आपको यूनिट्स को प्रॉपरली लिखना है। अपने फाइनल आंसर को जब आप सॉल्व कर लेते हैं न्यूमेरिकल को, सपोज़ आपका आंसर आता है 9.8 मीटर पर सेकेंड, अगर आपका आंसर आ रहा है तो आप उसको लास्ट में इस तरीके से उसको बॉक्स में डाल सकते हैं ताकि वो हाईलाइट हो जाए। और don't forget to put positive sign where needed, जहाँ पर भी नेगेटिव साइन है या साइन कन्वेंशन जहाँ भी यूज़ कर रहे हो आप, पॉजिटिव नेगेटिव, उन सबको ध्यान रखें, वो गलती हो जाती है और फिर आपका आंसर बिल्कुल चेंज हो जाता है। उसका शुरू से ही ध्यान रखें। फिर first write the given values and then the required formula. सबसे पहले न्यूमेरिकल का क्वेश्चन को आप पढ़ लीजिए और फिर उसमें आप देखिए कि कौन-कौन सी गिवन वैल्यूज़ हैं और फिर उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो रिक्वायर्ड फॉर्मूला है उसको आप लिखिए। मार्किंग स्कीम में हर पॉइंट के लिए पॉइंट्स दिए जाते हैं, मार्क्स दिए जाते हैं, तो आप अपने क्वेश्चन को भी स्टेप वाइज करें ताकि आपके जो पॉइंट्स हैं, आपके जो मार्क्स हैं वो आपको अच्छे से मिल सकें। So good luck for your exam and do the best. ये थी आज की वीडियो, इसमें होपफुली आपको काफ़ी सारे मेन पॉइंट्स मिले होंगे और आपको ये मदद करेंगे आपके board exam में। So students get ready and give your best shot in it. Thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। For more videos subscribe the channel and press the bell icon. Keep sharing the videos.